स्मिता ने एक सेकंड हैंड काउच खरीदा था, लेकिन उसके साथ उसको पता भी नहीं था कि उसने शायद एक बहुत भयानक आत्मा खरीद ली थी। सो गाइस, बहुत बारी हम सेकंड हैंड कुछ ना कुछ खरीदते रहते हैं, कभी कभार अपना पैसा बचाने के लिए, और कभी कभार जब हम नई जगहों पे शिफ्ट करते हैं तो हमारा यही फोकस होता है कि अगर कुछ सेकंड हैंड सस्ता मिल जाए तो it will be easy for us. लेकिन कभी कभार यही सेकंड हैंड चीज़ें आपके लिए बहुत भयानक साबित हो सकती हैं। ये इंसिडेंट इंडिया का नहीं बल्कि यूएस का है, जहाँ से मेरी कज़न ने मुझसे ये शेयर किया। और जब मैंने इसके बारे में सुना तो मैंने तो ये प्लान कर लिया कि आज के बाद कोई भी सेकंड हैंड चीज़ मैं ख़रीदना तो दूर सोचूंगा भी नहीं उसको ख़रीदने के बारे में। और शायद ये इंसिडेंट सुनने के बाद आपकी भी यही हालत होने वाली है। ये इंसिडेंट सच में बहुत ही ज़्यादा भयानक था। मतलब इमेजिन कीजिए किसी के घर पे पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ हो रही हैं और उनको आइडिया तक नहीं है कि इसका रीज़न क्या हो सकता है। ऐसे कुछ इस इंसिडेंट में भी हुआ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये इंसिडेंट मुझसे किसी और ने नहीं बल्कि मेरी ही कज़न दिव्या ने शेयर किया, जो कि पिछले कुछ सालों से यूएस में रह रही है। लेकिन वहीं का एक ऐसा भयानक इंसिडेंट था जो आज मैं आपके सामने शेयर करने वाला हूँ। ये इंसिडेंट हुआ इंडिया के ही कुछ लोगों के साथ। मेरी कज़न की एक फ्रेंड थी जिसका नाम स्मिता था और वो साउथ इंडिया से थी। तो ये जो स्मिता थी ये भी कुछ सालों से यूएस में ही रह रही थी, लेकिन अभी दो तीन महीने पहले उसने अपना अपार्टमेंट शिफ्ट किया। उसी के बाद उसके साथ कुछ ऐसी भयानक चीज़ें होनी शुरू हुई जो शायद उसने कभी ज़िंदगी में एक्सपेक्ट नहीं की थी। Smita born and brought up भी एक ओपन माइंडेड फैमिली में हुई थी। मतलब उस तरह के लोग जिनको भूत प्रेत जैसी चीज़ों पे विश्वास नहीं होता, वो सिर्फ एक नॉर्मल लाइफ जीते हैं और साइंस पे ज़्यादा बिलीव करते हैं। ऐसा ही कुछ स्मिता के साथ भी था इस इंसिडेंट के होने से पहले। स्मिता ने आज से लगभग तीन महीने पहले अपना अपार्टमेंट शिफ्ट किया था। वो उसी अपार्टमेंट में रह रही थी और सब कुछ नॉर्मल चल रहा था। उसके लिए लाइफ ईजी थी जैसी पहले रही थी। एक्चुअल में स्मिता अभी लगभग 24 इयर्स की है, लेकिन स्मिता जब 16 साल की थी लगभग तब से वो अकेली ही रह रही है और लास्ट चार साल से यूएस में भी अकेली ही रह रही है। और उसको भूत प्रेत जैसी चीज़ें फील होना तो छोड़िए, उसको इन चीज़ों पे विश्वास तक नहीं था। लेकिन उसको उसका अपार्टमेंट खाली खाली लग रहा था, तो उसको उसके अपार्टमेंट को डेकोरेट भी करना था और कुछ फ्रेंड्स वगैरह जब विजिट करते थे तो उनके बैठने के लिए भी कुछ चाहिए था। असल में स्मिता के अपार्टमेंट के पास ही एक लेडी रहती थी, वो काफ़ी बूढ़ी थी और रिसेंटली उसकी डेथ हो गई थी, जिस वजह से उसका जो अपार्टमेंट था वो अबैंडेंड हो गया था। तो उसका जो भी सामान था उसका ऑक्शन रखा गया था, मतलब घर की सारी चीज़ें बेची जा रही थी। एक तरह से थ्रिफ्ट, जिनको भी थ्रिफ्ट के बारे में नॉलेज हो, वो सामान थ्रिफ्ट की तरह ही बेचा जा रहा था। मतलब उस अपार्टमेंट में ऐसा था कि जो भी सामान था, जो भी अभी यूज हो सकता था और जो बेचने लायक कंडीशन में था, गवर्नमेंट उस सामान को बेचती है एक प्राइस टैग लगा के, और जिसको भी जो भी सामान चाहिए होता है वो प्राइस पे करके वो वो सामान ले लेता है।
ऐसे ही स्मिता को भी एक काउच दिखा जो कि बहुत ही सुंदर था और अच्छी कंडीशन में भी था और सबसे बड़ी बात एक अच्छे प्राइस पे मिल रहा था। तो स्मिता ने सोचा कि उसके थोड़े पैसे भी बच रहे हैं और उसके अपार्टमेंट के पास ही उसको उठाना है, मतलब ना ज़्यादा कैरेज पड़ेगा और उसको प्राइस भी ज़्यादा नहीं पे करना पड़ेगा। मतलब जो काउच की कंडीशन थी वो बहुत ही अच्छी थी, सिर्फ उसका जो कवर था वो थोड़ा गंदा था। तो स्मिता ने सोचा कि वो खुद ही इसको चेंज करवा लेगी थोड़े टाइम में। तो स्मिता को जब ये काउच अपने अपार्टमेंट में लेके आना था तो उसने अपने एक फ्रेंड की हेल्प ली जो कि उसके साथ ये काउच उसके अपार्टमेंट में छोड़ने आया। उसके बाद स्मिता ने उसको इंसिस्ट किया कि वो रात को वहीं पर रुक जाए। उसने काफ़ी मना किया, लेकिन स्मिता के काफ़ी मनाने के बाद वो स्मिता के साथ ही रुक गया। उन्होंने चिल किया, आराम से डिनर वगैरह किया और वो मूवी देख रहे थे। लेकिन जो स्मिता का फ्रेंड था उसने स्मिता को कुछ बताया। उसको ऐसा लग रहा था कि जो स्मिता का अपार्टमेंट है वो नेगेटिव है, उसको वहाँ से बहुत सारी नेगेटिव वाइब्स आ रही थी, जैसा उसमें कुछ ना कुछ पैरानॉर्मल था। लेकिन स्मिता पिछले कुछ महीनों से इसी अपार्टमेंट में रह रही थी और उसको अभी तक कुछ भी ऐसा पैरानॉर्मल फील ही नहीं हुआ था कि उसके अपार्टमेंट में ऐसा कुछ है, ना ही वो इन चीज़ों को मानती थी। तो वो अपने फ्रेंड पे हंस पड़ी। उसको लगता था कि ये फट्टू है, ये डरता है, तो उसने उसका काफ़ी मजाक उड़ाया। अब इसके बाद उनकी ये रात निकल गई। अगली रात स्मिता अकेली थी और स्मिता के साथ तभी से कुछ बहुत ही अजीब होना शुरू हुआ, कुछ बहुत ही ज़्यादा भयानक। असल में स्मिता के साथ चीज़ें कुछ दिन से ही होनी शुरू हो गई थी, लेकिन रात को इन चीज़ों ने बहुत ही एक्सट्रीम मोड़ लिया। दिन में जो पहला इंसिडेंट स्मिता के साथ हुआ था वो तब हुआ था जब वो किचन में अपना लंच बना रही थी। अचानक से जो किचन की विंडो थी उसके ग्लास पे उसको उसके पीछे ही एक बूढ़े से इंसान की शैडो की रिफ्लेक्शन दिखाई दी, जो कि बहुत अजीब सा लग रहा था। स्मिता ने डर के एकदम से घूम के देखा तो उसके पीछे कोई भी नहीं था। स्मिता को लगा कि शायद उसको वहम हुआ हो या फिर जो पिछली रात को उसका दोस्त बातें कर रहा था वही उसके दिमाग में बैठ गई हो और इसी वजह से ये सब कुछ हो रहा हो। लेकिन स्मिता को अंदाज़ा भी नहीं था कि ये रात उसकी कैसी होने वाली है। अब जैसे ही रात हुई तो स्मिता को कुछ और भी अजीब चीज़ें लगने लग पड़ी। उसको लग रहा था कि उसके सराउंडिंग कोई घूम रहा है। उसको उसके अलावा भी घर में किसी ना किसी के होने का एहसास हो रहा था, जो कि बहुत अजीब था, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया स्मिता लगभग पिछले आठ सालों से अकेली ही रह रही थी और पिछले कुछ महीनों से इनफैक्ट वो इसी अपार्टमेंट में रह रही थी। उसके साथ ऐसा कुछ भी नहीं था, ना इस अपार्टमेंट की ऐसी कोई हिस्ट्री थी कि यहाँ पे कुछ पैरानॉर्मल हो। तो अचानक से ये होना क्या शुरू हो गया था। अब इसके बाद स्मिता ने जैसे तैसे खुद को समझाया कि वो पिछले लगभग आठ सालों से अकेली ही रह रही है और उसके साथ ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, तो अभी भी ऐसा कुछ भी नहीं है। जैसे तैसे उसने खुद को समझाया और उसके बाद वो सो गई। लेकिन अचानक से रात को ढाई तीन बजे के अराउंड उसको बहुत ज़ोर से आवाज़ सुनाई दी और ये आवाज़ थी जैसे कोई बेड खिसकाता है या फिर कुछ भी फर्नीचर खिसकाता है, उस तरह की आवाज़ थी ये। स्मिता बहुत ही ज़्यादा डर गई थी। उसको पता था कि ये उसी के अपार्टमेंट के डाउन स्टेयर्स से आवाज़ आ रही है। लेकिन स्मिता अब इतनी डर गई थी इन सब चीज़ों से कि उसकी हिम्मत भी नहीं हो रही थी कि वो नीचे जाके देखे, दरवाज़ा खोले इनफैक्ट अपना। स्मिता ने जैसे तैसे हिम्मत की और वो अपने कमरे के अंदर ही बैठी रही चुपचाप। उसने कोशिश की कि वो अपनी फ्रेंड को फ़ोन करे, लेकिन स्मिता के साथ कुछ और भी चीज़ें भयानक हुई। जैसे उसने फ़ोन करने के लिए फ़ोन निकाला तो अचानक से उसका नेटवर्क ही चला गया। उसने बहुत कोशिश की रूम में यहाँ वहाँ घूम के नेटवर्क को वापस लाने की, स्विच ऑफ किया, फ्लाइट मोड पे डाला, लेकिन नेटवर्क आ ही नहीं रहा था।
बहुत मुश्किल थी स्मिता के लिए ये रात, लेकिन जैसे तैसे वो अंदर ही बैठी रही, भगवान का नाम लेती रही और चुपचाप से शांति से अंदर ही बैठी रही, जैसे उस घर में कोई है ही नहीं। इसके बाद जैसे ही सुबह हुई, स्मिता को थोड़ी सी हिम्मत आई। उसके अपार्टमेंट के बाहर गाड़ियां चलनी शुरू हो गई थी, लोगों की आवाज़ आनी शुरू हो गई थी, तो नेचुरली इंसान की हिम्मत बढ़ जाती है। ऐसे ही कुछ स्मिता के साथ भी हुआ। तो स्मिता को ये सब देख के बहुत हिम्मत आई। उसने अपना फ़ोन चेक किया तो फ़ोन का नेटवर्क भी वापस आ गया था। तभी के तभी उसने अपने उसी फ्रेंड को कॉल किया जो काउच रखने वहाँ पे आया था। उसके थोड़ी ही देर बाद जैसे ही स्मिता को नीचे से उसके फ्रेंड की आवाज़ आई तो स्मिता ने फट से दरवाज़ा खोला और वो नीचे भाग के चली गई, क्योंकि अब उसको भी हिम्मत आ गई थी कि उसका फ्रेंड भी अब उसके अपार्टमेंट में है। जैसे ही स्मिता नीचे पहुंची तो उसने कुछ बहुत अजीब देखा। तो उसने देखा कि जो काउच उसने कॉर्नर में रखा हुआ था वो अपने आप ही खिसक के उसकी स्टेयर्स के पास था, बिल्कुल स्टेयर्स के साथ ही। स्मिता ये देख के बहुत ही ज़्यादा हैरान हुई। खैर उसका जो फ्रेंड था वो बाहर से दरवाज़ा नॉक कर रहा था। उसने फटाफट से दरवाज़ा खोला और अपने फ्रेंड से ये सब कुछ शेयर किया। वो दोनों मिलके देखने लग पड़े कि अपार्टमेंट की कोई विंडो खुली है या फिर कोई सीक्रेट रास्ता है जहाँ से कोई रात को आया हो और चोरी वोरी करने का प्लान हो किसी का। लेकिन ना कोई दरवाज़ा खुला था, ना कोई विंडो खुली थी और ना ही कोई ऐसा रास्ता था जहाँ से कोई आ जा सके। तो फिर ये काउच अपने आप ही कैसे खिसक गया? और खिसका भी थोड़ा बहुत डिस्टेंस पे नहीं, रूम के अंदर ही ये काउच कम से कम आठ दस फीट अपने आप ही खिसक गया था। ये बात बहुत ही ज़्यादा शॉकिंग थी। अब इसके बाद स्मिता के पास कोई ऑप्शन नहीं था। स्मिता को वहीं रहना पड़ना था, क्योंकि पहले ही वहाँ पे अपार्टमेंट इतने कॉस्टली होते हैं और स्मिता ने पहले ही एडवांस पे कर दिया था, तो उसके पास कोई ऑप्शन नहीं था इस अपार्टमेंट को छोड़ के जाने का। और वैसे भी जब एक महीने पहले से स्मिता रह रही थी तो इस अपार्टमेंट में कुछ भी नहीं हो रहा था। उनको डाउट था कि कुछ तो चेंज ज़रूर हुआ है। इसके बाद स्मिता का फ्रेंड भी उसके साथ ही रुका रात को, लेकिन इस रात को भी उनके साथ कुछ बहुत अजीब होने वाला था। अब इस रात स्मिता और उसका फ्रेंड बैठ के मूवी देख रहे थे। डिनर वगैरह करने के बाद स्मिता भी काफ़ी रिलैक्स्ड थी कि आज रात ऐसा कुछ भी नहीं होगा जैसा पिछले रात उसके साथ हुआ, क्योंकि उसका दोस्त भी उसके साथ था और वैसे ही जब इंसान अकेला नहीं होता तो उसमें हिम्मत काफ़ी रहती है। स्मिता के साथ भी ऐसा ही था। वो दोनों मूवी देख रहे थे। रात को लगभग साढ़े बारह एक बजे का टाइम था और फिर से स्मिता को नीचे से वैसे ही आवाज़ आई जैसे कोई कुछ फर्नीचर खिसका रहा हो। इस बार जो स्मिता का फ्रेंड था वो भी स्मिता के साथ ही था। तो उन्होंने फटाफट से दरवाज़ा खोला और वो नीचे भागते हुए गए ये चेक करने कि क्या कोई चोर वगैरह कहीं से आया है जो रास्ता उनको नहीं पता। जैसे ही वो नीचे पहुंचे उन्होंने देखा कि वो जो काउच था वो फिर से वहीं सीढ़ियों के पास लगा हुआ था। कोई दरवाज़ा खुला नहीं था, कोई विंडो खुली नहीं थी। वो बहुत ही हैरान थे। अभी वो ये सब कुछ प्रोसेस ही कर रहे थे, लेकिन कुछ और अजीब इनके साथ हुआ। ये जब नीचे आए थे तो ये टीवी को म्यूट करके आए थे, लेकिन जैसे ही ये नीचे पहुंचे थे अभी ये सोच ही रहे थे कि नीचे हो क्या रहा है कि अचानक से टीवी अपने आप ही अनम्यूट हो गया। ये बात और भी ज़्यादा शॉकिंग थी।
इससे भी शॉकिंग ये बात थी कि टीवी की वॉल्यूम अपने आप ही फुल होगी और वो इतनी ज़ोर से बज रहा था कि जैसे घर के अंदर कोई म्यूजिक सिस्टम उन्होंने प्ले किया हो। इसके बाद दोनों की हालत बहुत ही ख़राब होगी। दोनों भाग के अपने रूम की तरफ गए, उन्होंने रूम अंदर से लॉक कर लिया और टीवी उन्होंने बंद कर दिया। अब उनके पास कोई ऑप्शन नहीं था, बल्कि जो स्मिता का फ्रेंड था उसकी वहाँ की ही एक लोकल लड़की फ्रेंड थी, तो उसने सोचा कि वो उसको कॉल करेगा। तो जैसे स्मिता के फ्रेंड ने अपना फ़ोन चेक किया तो उसने देखा कि पिछले कल जैसे स्मिता का नेटवर्क उड़ गया था वैसे उसका नेटवर्क भी नहीं था। उसका तो छोड़िए, स्मिता का नेटवर्क भी नहीं था। सब कुछ पिछले कल की ही तरह हो रहा था, बस टाइम थोड़ा सा अर्ली था। दोनों बहुत ही ज़्यादा डरे हुए थे और अचानक से उनको ऐसे लगा कि कोई स्टेयर्स चढ़ के ऊपर की तरफ आ रहा है। और ये जो ऊपर चढ़ने की आवाज़ थी ये बहुत ही ज़्यादा ज़ोर से थी, जैसे पता नहीं कोई कितना हैवी इंसान ऊपर की तरफ आ रहा है। दोनों की हालत और भी ख़राब हुई। अचानक से ये आवाज़ आनी बंद हो गई। उनको लगा कि सब नॉर्मल है, लेकिन जैसे उनको लगा सब नॉर्मल है, किसी ने बहुत ज़ोर से दरवाज़ा बैंग किया, जैसे कोई बहुत ही ज़्यादा गुस्से में हो। इसने उन दोनों की हालत और भी ख़राब कर दी। दोनों के पास ऑप्शन नहीं था, ना वो बाहर जा सकते थे, ना ही उनका नेटवर्क था। वो चाह के भी कुछ नहीं कर सकते थे। वो ज़ोर ज़ोर से चीखने लग पड़े कि शायद कोई उनकी आवाज़ सुन के उनकी तरफ आए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये आवाज़ किसी तक भी नहीं पहुंची। दोनों काफ़ी थक गए, लेकिन इसके बाद फॉर्चुनेटली ये जो चीज़ें उनके साथ हो रही थी वो भी होनी बंद होगी। अब इसके बाद डर के दोनों बैठे हुए थे कि अचानक से उनके साथ कुछ अच्छा हुआ। अचानक से जो स्मिता का फ्रेंड था उसके फ़ोन में एक मैसेज आया, जिससे उनको पता चला कि उनका नेटवर्क आ गया है। स्मिता के फ्रेंड ने फिर से अपनी उसी फ्रेंड को कॉल करने की कोशिश की, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसने कॉल उठाई ही नहीं। ये जो टाइम था ये लगभग तीन सवा तीन का टाइम था। मोस्ट प्रोबेबली जो उनकी फ्रेंड थी वो सो रही थी। अब उनके पास फिर से कोई ऑप्शन नहीं था। वो दोनों बैठे रहे रूम में चुपचाप, लेकिन अब थोड़ी उनकी हिम्मत बढ़ गई थी क्योंकि काफ़ी देर से उनके अपार्टमेंट में कुछ हुआ नहीं था। जो एकदम से उनके साथ बहुत सारी हॉरर एक्टिविटीज़ हुई थी वो अचानक से बंद हो गई थी। दोनों को बैठे बैठे कब नींद आ गई उनको खुद ही पता नहीं चला। सुबह एक फ़ोन कॉल से उनकी नींद खुली। ये जो फ़ोन कॉल था ये स्मिता के फ्रेंड के फ़ोन पे ही आया था और ये जो कॉल था वो उसी लड़की का था जिसको वो कॉल करना चाह रहे थे। अब जैसे ये कॉल आई तो दोनों उठे, दोनों काफ़ी एक्टिव हो गए क्योंकि पहले ही मॉर्निंग हो गई थी और वैसे भी जब लोगों की आवाज़ें आनी शुरू हो जाती हैं तो इंसान वैसे भी स्ट्रॉन्ग हो जाता है। कॉल उठाते ही उन्होंने अपनी फ्रेंड को सब कुछ बताया। इस फ्रेंड का नाम था निकोल। निकोल ने जैसे ये सब कुछ सुना तो वो उनके अपार्टमेंट में आ गई क्योंकि वो लोकल ही थी और उसका घर भी स्मिता के अपार्टमेंट के पास ही था। तो वो थोड़ी ही देर में वहाँ पे पहुँच गई। वहाँ पे आते ही स्मिता और उसके फ्रेंड ने निकोल को सब कुछ बताया जो कुछ भी उनके साथ पिछले दो दिनों से हो रहा था। स्मिता ने खुद उसको बताया कि वो एक महीना पहले से यहाँ पे रह रही है, लेकिन उसके साथ ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा था। बस पिछले कुछ दिनों से स्पेशली जब से उसने वो काउच खरीदा है, तब से ही उसके साथ ये चीज़ें होनी शुरू हुई हैं। उसको थोड़ा डाउट पड़ गया था कि मोस्ट प्रोबेबली ये कहीं ना कहीं शायद इन सबसे रिलेटेड है। तो ये जो निकोल थी, ये वहीं की लोकल ही थी और ये कुछ पैरानॉर्मल एक्सपर्ट्स को जानती थी जिनके पास ये सारे इक्विपमेंट्स थे पता लगाने के लिए कि उसके घर में कुछ पैरानॉर्मल था या नहीं। तो निकोल ने बिना देरी किए इन पैरानॉर्मल एक्सपर्ट्स को स्मिता के अपार्टमेंट में बुलाया। ये जो पैरानॉर्मल एक्सपर्ट्स थे, ये स्मिता के अपार्टमेंट में आए। वहाँ पे उन्होंने अपने सारे इक्विपमेंट्स सेटअप किए। थोड़ी ही देर में उनको स्मिता के अपार्टमेंट में कुछ बहुत अजीब दिखाई दिया, लेकिन इससे पहले स्मिता के अपार्टमेंट में बहुत सारी चीज़ें होनी शुरू हो गई थी। सामान अपने आप ही गिरना शुरू हो गया था। स्मिता का जो रूम था उसका टेम्परेचर अपने आप ही बहुत लो हो रहा था। जैसे बाहर का टेम्परेचर था उससे अंदर का टेम्परेचर बहुत ही डिफरेंट था, बहुत ज़्यादा ठंडा था। ये सारी चीज़ें साइंस थी कि शायद उस अपार्टमेंट में कुछ ना कुछ पैरानॉर्मल तो ज़रूर था। अब इसके बाद जैसे ये इक्विपमेंट्स लगे तो उन्होंने चेक किया। जो पैरानॉर्मल एक्सपर्ट्स थे उन्होंने देखा कि वहाँ पे एक अजीब सी शेडो रोम कर रही थी, स्पेशली उस काउच के आसपास ही, और मोस्ट ऑफ द टाइम्स वो उस काउच पे ही बैठी हुई थी। जैसे वो काउच शायद उसका घर हो या फिर वो किसी ना किसी तरह से इस काउच से ही रिलेटेड है। वो समझ गए कि जो कुछ भी स्मिता के साथ हुआ, उसके फ्रेंड के साथ हुआ, जो कुछ भी उन्होंने पिछले दो दिनों से देखा वो गलत नहीं था, कुछ ना कुछ तो उस काउच के साथ ज़रूर था। तो उन्होंने बताया कि इस चीज़ का जो सोल्यूशन है वो चर्च ही कर सकता है, चर्च ही हैंडल करेगा ये जो कुछ भी आपके अपार्टमेंट में हो रहा है। उन्होंने ये भी बताया कि अगर आप चाहते हैं तो वही किसी फादर को कॉल करके यहाँ पे बुला के इस चीज़ का सोल्यूशन करवा सकते हैं। स्मिता के पास कोई ऑप्शन नहीं था। स्मिता ने भी उनको अप्रूवल दे दिया इस चीज़ के लिए। अब वहाँ पे फादर खुद आए। उन्होंने एक्चुअली में कोशिश की इस आत्मा को समन करने की समहाउ, कि वो खुद से बताए कि आखिरकार वो चाहती क्या है, वो किस वजह से यहाँ पे आई है या फिर उसको मुक्ति कैसे मिलेगी। काफ़ी देर वो ट्राई करते रहे लेकिन कुछ हो ही नहीं रहा था। अचानक से जो स्मिता थी वो बहुत ज़ोर से चीखी। सबने जैसे स्मिता की तरफ देखा तो उसकी अपेयरेंस ही चेंज हो गई थी। अचानक से उसका फेस बहुत अजीब सा लग रहा था, बाल खुले थे और वो बहुत ही ज़्यादा भयानक लग रही थी। और क्योंकि वो इक्विपमेंट्स भी अभी वहीं पे लगे हुए थे तो उन्होंने चेक किया स्मिता के आसपास कुछ ऐसा तो नहीं है। लेकिन उन्होंने जो देखा वो देख के पैरानॉर्मल एक्सपर्ट्स के होश ही उड़ गए। उन्होंने देखा कि स्मिता के एकदम पीछे वही शैडो उनको दिखाई दे रही थी। सामने पता चल रहा था कि स्मिता को उस शैडो ने पोजेस कर लिया था और शायद स्मिता के थ्रू ही वो कुछ बताने वाला था। अचानक से जो स्मिता की आवाज़ थी वो भी एक मर्द की आवाज़ में बदल गई। और स्मिता जो पहले से ही इंग्लिश तो काफ़ी अच्छी बोलती थी, लेकिन जो उसका एक्सेंट था वो इंडियन एक्सेंट ही था। अचानक से ये जो एक्सेंट था ये भी यूएस का लोकल एक्सेंट हो गया और बहुत अजीब सी ये आवाज़ थी, किसी मर्द की आवाज़, और जिसका एक्सेंट भी वहीं का लोकल ही था। स्मिता के फ्रेंड्स को ये समझ नहीं आ रहा था कि स्मिता के साथ हो क्या रहा है, लेकिन जो फादर थे वो समझ गए थे कि जिस सोल को वो समन कर रहे थे वो स्मिता के अंदर ही आई है। तो उन्होंने स्मिता से ही पूछना शुरू कर दिया कि किस वजह से वो जो आत्मा थी वो उसके रूम में आई थी या फिर उसके अपार्टमेंट में आई थी उस काउच के थ्रू। और ये जो आत्मा थी उसने सब कुछ बताया अपने आप। और जो कुछ भी उसने बताया, उसने तो इंग्लिश में बताया, पर मैं वर्ड टू वर्ड आपको हिंदी में बताऊंगा। उसने बताया कि जिस अपार्टमेंट से स्मिता ने ये काउच खरीदा था, उस अपार्टमेंट में जो लेडी रहती थी उसका ये हस्बैंड था और इसकी डेथ इसकी वाइफ की डेथ से लगभग 20 साल पहले हो गई थी। जब इसकी सोल अपने पाथ पे थी तो वो जो उसकी वाइफ थी वो ब्लैक मैजिक जानती थी। असल में वो अफ्रीकन लेडी थी और वो वूडू जैसा ब्लैक मैजिक जानती थी। उसी ने इसकी सोल को वापस समन किया था क्योंकि वो अकेली रह गई थी। और जब उसकी सोल को उसने समन करके वापस बुला लिया था तो इसी काउच के साथ उसने उसकी सोल को पिन कर दिया था। 20 साल से इसकी सोल अपनी वाइफ के साथ ही रह रही थी ताकि उसकी वाइफ को अपने हस्बैंड की प्रेजेंस उसके घर में ही फील होती रहे और वो अकेली ना रहे। लेकिन आज 20 साल के बाद उसकी वाइफ की नेचुरल डेथ हो गई थी, जिसकी वजह से उसकी सोल को मुक्ति मिल गई थी। लेकिन ये जो इस इंसान की आत्मा थी ये इस दुनिया में ही रह गई थी, यहीं पे उसी अपार्टमेंट में, उसी काउच के साथ। और क्योंकि ये काउच अब स्मिता के घर आ गया था तो उसी काउच के साथ ये आत्मा स्मिता के अपार्टमेंट में शिफ्ट हो गई थी। और वहाँ पे जहाँ उसको अपनापन फील होता था 20 साल से, वो आत्मा उसी अपार्टमेंट में रही थी। लेकिन अब स्मिता का अपार्टमेंट उसको नया लग रहा था और ऊपर से वो काफ़ी डिस्टर्ब्ड भी थी क्योंकि उसकी वाइफ उसके साथ नहीं थी और वो अकेला यहाँ पे फंस गया है। इसीलिए वो ये सारी चीज़ें कर रहा था स्मिता को डराने के लिए, स्मिता के फ्रेंड को डराने के लिए। लेकिन स्मिता और उसके फ्रेंड की हालत सच में बहुत ही ख़राब थी और उनको चाहिए थी तो बस इस चीज़ से मुक्ति। तो इसके बाद जो फादर थे उन्होंने ही कुछ प्रोसीजर करके इस आत्मा को मुक्ति दी इस दुनिया से। और ये जो काउच था ये फादर अपने साथ ही ले गए डिस्पोज करने। उसके बाद जो स्मिता का अपार्टमेंट था उसका उन्होंने फिर से शुद्धिकरण किया। वो दिन के बाद से स्मिता के साथ कोई भी ऐसा पैरानॉर्मल इंसिडेंट नहीं हुआ, ना तो स्मिता को किसी की प्रेजेंस वहाँ पे फील हुई। इसलिए माना जाता है कि जो भी सामान आप सेकंड हैंड लेते हैं इससे किसी ना किसी इंसान की वाइब अटैच्ड होती है। हो सकता है वो आपके लिए अच्छी हो, पर यह भी हो सकता है कि आपके लिए बुरी हो, और ये भी हो सकता है कि स्मिता जैसे आपको भी इतना ही भयानक कुछ फेस करना पड़े। स्मिता मेरी कज़न की भी काफ़ी अच्छी फ्रेंड है और मेरी कज़न भी उसके अपार्टमेंट में काफ़ी जाती रहती है। तो उसने मुझे खुद भी बताया कि उसके अपार्टमेंट में अब उसको भी ऐसा कुछ फील नहीं होता कि कुछ पैरानॉर्मल है, कुछ नेगेटिव एंटिटी है। ये जो टाइम था इस ड्यूरिंग मेरी कज़न उसके अपार्टमेंट में तो नहीं गई, लेकिन स्मिता ने वर्ड टू वर्ड उसको सब कुछ बताया जो कुछ भी उसके साथ हुआ था। सो आई रियली होप आपको इस वीडियो से कुछ जानने को मिला हो, कुछ सीखने को मिला हो, और आई रियली होप आपको ये वीडियो पसंद भी आया हो। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर आपके पास अनफॉर्चुनेटली ऐसा कोई इंसिडेंट है जो आप मुझसे शेयर करना चाहते हैं और अगर आप चाहते हैं कि मैं अपनी ऑडियंस तक उसको पहुंचाऊं, तो वो आप मेरी मेल आईडी या फिर INSTAGRAM पे मुझसे शेयर कर सकते हैं। दोनों का लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। See you next time in the next video. Bye bye.